संजना, ओ संजना, कहाँ मर गई तू? अरे अब तो बच्चा हुए महीनों हो गए हैं, अब तो घर के काम में हाथ बटा ले। कब तक काम चोरी करेगी तू? तू ही बस माँ नहीं बनी है, मैं भी माँ बनी थी, चार चार बच्चों को पाला है मैंने। मैंने तेरे जैसे बिस्तर नहीं पकड़ लिया था, मैं कब तक काम करूँगी? अरे कुछ शर्म कर ले, बेशरम कहीं की। क्या हुआ जीजी, आप गुस्से में क्यों हो? अरे जीजी की बच्ची, तेरी बहन कहाँ है बता। जीजी कमरे में है। अरे वो तो मुझे पता है, पर कमरे में कर क्या रही है, अंडे दे रही है क्या? अरे जीजी आप क्या कह रही हैं? जीजी अंडे क्यों देगी, अंडे तो मुर्गी देती है। गुड़िया रो रही थी इसलिए जीजी उसे संभाल रही है। क्या हुआ, तुम चिल्ला क्यों रही हो, क्यों गला फाड़ रही हो सुबह सुबह? देखो जी, ये संजना कई महीनों से आराम फरमा रही है, मुझसे अब काम नहीं होता। खुद तो थी ही, अब अपनी बहन को भी बुला लिया है मुफ्त की रोटी तोड़ने के लिए। मैं तो इतनी गर्मी में खाना बना के थक जाती हूँ। अरे तू फिक्र मत कर, जतीन आएगा तो मैं उससे बात करूँगा। जतीन तू आ गया, आ बैठ, मुझे तुझसे बहुत ज़रूरी बात करनी है। हाँ भाई मैं आ गया, अभी अभी तो आया हूँ कुछ देर पहले। बोलो भाई क्या कहना चाहते हो? तो सुन जतीन, तू हमेशा परदेश में ही रहता है, साल में एक दो महीने के लिए ही आता है, माँ पापा अब रहे नहीं, तो इसलिए मैं चाहता हूँ कि हमारी गृहस्थी अलग हो जाए, हम अलग हो जाएं। ये क्या कह रहे हैं भैया, मैं तो हमेशा परदेश में ही रहता हूँ, अलग होने के बाद संजना अकेले चार चार बच्चों को कैसे पालेगी, छोटे छोटे बच्चे हैं। भैया आप सोच के तो देखो कितना मुश्किल होगा। अरे जतीन, इतने सालों से मैंने तेरे लिए क्या कुछ नहीं किया, क्या चाहता है तू कि मेरी बीबी हमेशा तेरे बीवी बच्चों को ही संभालती रहे? हाँ देवर जी, ये सही, बिल्कुल सही कह रहे हैं। जब तक मैं बस थी तब तक चलो मैंने आज तक निभाया, लेकिन अब मेरी बहुएं आ गई हैं, उन्हें ये सारी चीज़ें पसंद नहीं हैं। मैं क्या करूं, घर में कलह कराने से अच्छा है कि हम अलग हो जाएं। देवर जी तुम समझने की कोशिश करो। अगर आप यही चाहते हैं तो जो मर्जी वो करो, मैं कुछ नहीं बोलूँगा। क्या हुआ संजना, तू इतनी परेशान क्यों लग रही है, बता मुझे क्या हुआ है। क्या बताऊं जीजी, जेठ जी और जेठानी जी हमारा हिस्सा बांट कर रहे हैं। मैं सोच रही हूँ कि चार चार बच्चों के साथ छोटे छोटे बच्चे हैं, मैं कैसे रहूँगी, कैसे संभालूंगी इनको अकेले। तो क्या हुआ, सभी का हिस्सा बांट होता है, मुझे ही देख ले, मैं भी तो अपने घर वालों से अलग हूँ। और फिर देवर जी तो अच्छा खासा कमाते हैं, वही तो इन लोगों का खर्चा उठा रहे थे अब तक, तुझे याद नहीं है क्या? अलग होने के बाद तुझे आराम रहेगा। जीजी ऐसा मत बोलो, अगर इन्होंने पैसे खर्चे किए हैं तो जेठ जेठानी ने हमारे लिए भी बहुत कुछ किया है, इतने सालों से वही तो संभाल रहे हैं हमें। देखती हो मेरे छोटे छोटे बच्चे हैं, अगर वो बीमार पड़ते हैं तो मैं तो हॉस्पिटल जा नहीं पाती हूँ, वही तो लेके जाते हैं। पिछले साल मेरा बेटा बीमार हुआ था, इतना ज़्यादा बीमार हो गया था कि उन्होंने हॉस्पिटल में एडमिट किया था और वही इलाज कराते हैं। कौन करता है इतना जीजी? अरे तू फिक्र क्यों कर रही है, जो लोग तेरे लिए इतने सालों से इतना कुछ किया है तो वो आगे भी करेंगे, पीछे नहीं हटेंगे अपने कर्तव्य से। हाँ जीजी तुम ये तो सही कह रही हो, देखते हैं आगे क्या होता है। मम्मा भूख लगी है, कुछ खाने को दे दो ना।
हाँ मम्मा, भूख तो मुझे भी लगी है। चलो किचन में कुछ बना दो ताज़ा ताज़ा।
अरे क्यों हल्ला कर रहे हो? जाके बड़ी भाभी होगी ना किचन में, जाके ले लो, मांग लो उनसे। हाँ बच्चों, बड़ी माँ होगी, उन्हीं से ले लो खाना। मैं अभी बेबो दीदी के पास हूँ।
अरे मम्मा, मैं गई थी, बड़ी भाभी ने डांट के भगा दिया, बोली मैं नहीं दूंगी, अपनी माँ से मांगो खाना।
क्या बड़ी भाभी ने डांट के भगा दिया? लेकिन क्यों?
अरे मम्मा, मैं तो भाग आया, नहीं तो तो मारने वाली थी मुझे। एक चांटा पड़ता ना तो मैं गिर ही जाता वहाँ।
क्या कह रहे हो तुम लोग? वो ऐसा कैसे कर सकती है बच्चों के साथ? बच्चे तो बच्चे होते हैं। अरे जीजी, कोई शरारत किया होगा इन लोगों ने, बहुत शैतान भी तो हैं ये बच्चे।